नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम ITI TO exam के लिए html से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। अभी जो ITI TO का एग्जाम होने वाला है COPA ट्रेड के लिए, इसमें कुछ क्वेश्चन html से भी पूछे जा सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम html के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझने वाले हैं। साथ ही साथ हम html को थोड़ा सा प्रैक्टिकली भी समझेंगे कि html में किस प्रकार से प्रोग्राम बनाया जाता है, html प्रोग्राम का स्ट्रक्चर क्या होता है, किस प्रकार से html प्रोग्राम को रन किया जाता है। पहले हमें html का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन समझना होगा कि html क्या है। html एक मार्कअप लैंग्वेज है, मार्कअप लैंग्वेज। html का फुल फॉर्म क्या होता है? Hyper text markup language. html का फुल फॉर्म होता है hyper text markup language. Markup language का मतलब क्या है? एक ऐसी लैंग्वेज जो टेक्स्ट को शो करने की, टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग करने की सुविधा प्रदान करती है, उसे कहा जाता है मार्कअप लैंग्वेज। तो html एक मार्कअप लैंग्वेज है जो कि वेब पेज डिजाइन करने के लिए यूज की जाती है। वेब पेज क्या होता है? किसी वेबसाइट के पेज को कहा जाता है वेब पेज। एक वेबसाइट मल्टीपल वेब पेजेस का कलेक्शन होती है, तो वेबसाइट का जो पेज होता है उसे बनाने के लिए html का यूज किया जाता है। html का html किसी वेब पेज के स्ट्रक्चर को क्रिएट करती है। स्ट्रक्चर को, किसी वेब पेज का जो स्ट्रक्चर होता है वह html से बनाया जाता है। फिर उस वेब पेज को अट्रैक्टिव बनाने के लिए उस पर सीएसएस अप्लाई कर दी जाती है, उसमें जावास्क्रिप्ट ऐड कर दी जाती है। तो जब भी कोई वेब पेज बनता है, कोई वेबसाइट बनती है, तो उसकी शुरुआत html से ही होती है। html से। html का यदि आपको प्रोग्राम बनाना है तो आपको किसी भी एक टेक्स्ट एडिटर सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है। टेक्स्ट एडिटर, टेक्स्ट एडिटर मतलब एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो टेक्स्ट को टाइप करने की, एडिट करने की सुविधा देता है। और आप जो html का प्रोग्राम बनाते हैं उसका आउटपुट शो करने के लिए, वेब पेज को रन करने के लिए वेब ब्राउजर का यूज किया जाता है। वेब ब्राउजर का मतलब html का प्रोग्राम बनता है टेक्स्ट एडिटर पर और आउटपुट शो किया जाता है वेब ब्राउजर पर। तो html क्या है? html एक मार्कअप लैंग्वेज है जो कि वेब पेज बनाने के लिए यूज की जाती है। html का यदि आपको प्रोग्राम बनाना है, कोड करना है, तो आपको एक टेक्स्ट एडिटर की आवश्यकता होती है और html का आउटपुट वेब ब्राउजर में शो किया जाता है। तो अभी हमने html का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन समझा। अब हम html को थोड़ा सा प्रैक्टिकली समझने वाले हैं। प्रैक्टिकली मतलब html का प्रोग्राम किस प्रकार बनाया जाता है, html प्रोग्राम का स्ट्रक्चर क्या होता है, html प्रोग्राम को किस प्रकार रन किया जाता है। तो हम अपना प्रोग्राम विजुअल स्टूडियो कोड में बनाने वाले हैं, जो कि एक टेक्स्ट एडिटर है, कोड एडिटर है, और इसमें किस प्रकार प्रोग्राम बनाते हैं, किस प्रकार रन करते हैं, हम यह सीखने वाले हैं। तो चलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड पर। यह हमारा विजुअल स्टूडियो कोड एडिटर है, जिसमें हम html का एक प्रोग्राम बनाने वाले हैं। यहां पर हमने अपना एक फोल्डर ओपन किया है, हमारा फोल्डर है जावास्क्रिप्ट। इस फोल्डर के अंदर हम एक न्यू फाइल ऐड करेंगे, न्यू फाइल। तो हमने यहां से न्यू फाइल ऑप्शन पर क्लिक किया और यहां पर हमें इस फाइल का एक नाम देना होता है। तो फॉर एग्जाम्पल हमने फाइल का नाम दिया है टेस्ट डॉट html, हमने इसका दिया है एक्सटेंशन। फाइल का नाम है टेस्ट डॉट html, इसका एक्सटेंशन दिया है हमने, क्योंकि html फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है, डॉट एच टी एम या डॉट एच टी एम एल। यह हमारी एक नई फाइल बनके तैयार हो गई। अब इसके अंदर हम html की कोडिंग करेंगे। तो html प्रोग्राम की शुरुआत html टैग से ही होती है। हमने यहां पर html टैग को ओपन किया, विजुअल स्टूडियो कोड ने ऑटोमेटिक html टैग को क्लोज कर दिया। html html डॉक्यूमेंट का रूट टैग होता है, रूट एलिमेंट होता है। मतलब html प्रोग्राम में अदर सभी टैग html टैग के अंदर ही यूज किए जाते हैं। मतलब html का जो भी प्रोग्राम होता है उसकी शुरुआत किससे होती है, html टैग से। html के अंदर हम दूसरा टैग लगाने वाले हैं, हेड टैग। हेड टैग क्या होता है? हेड टैग वेब पेज से संबंधित मेटा डेटा को स्टोर करता है। मेटा डेटा क्या होता है? वेब पेज से संबंधित डेटा को कहा जाता है मेटा डेटा। इस हेड टैग के अंदर हमने एक टैग और लगाया है, टाइटल टैग। टाइटल टैग क्या करता है? टाइटल टैग वेब पेज का एक टाइटल सेट करता है। जब आप इस वेब पेज को रन करेंगे तो यह टाइटल वेब ब्राउजर के टाइटल बार में शो किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल हमने यहां पर एक टाइटल दे दिया है माय पेज। जब हमारा यह वेब पेज रन होगा तो यह टाइटल हमें वेब ब्राउजर के टाइटल बार पर शो किया जाएगा। तो अभी हमने html टैग लगाया, हेड टैग लगाया, टाइटल टैग लगाया। अब हम हेड टैग के बाद बॉडी टैग को ओपन करेंगे। बॉडी टैग को, बॉडी टैग हमारे html डॉक्यूमेंट का एक ऐसा टैग होता है जो कि कंटेंट को स्टोर करता है। कंटेंट मतलब जानकारी को, इंफॉर्मेशन को। हमारे वेब पेज पर जो भी जानकारी शो होगी वह सभी हमें बॉडी टैग में टाइप करनी होती है। तो हमने बॉडी टैग के अंदर फॉर एग्जाम्पल लिख दिया फर्स्ट वेब पेज। यह हमारा पहला वेब पेज है। हमने एक सिंपल वेब पेज बनाया, सिंपल प्रोग्राम बनाया। शुरुआत किस टैग से करी हमने? HTML। लास्ट में यह टैग क्लोज है। फिर हमने लगाया हेड टैग को। हेड टैग मेटा डेटा को स्टोर करता है, मतलब वेब पेज से संबंधित इंफॉर्मेशन को। इसके अंदर हमने टाइटल टैग लगाया है। टाइटल टैग हमारे वेब पेज का एक टाइटल सेट करता है और हेड टैग के बाद हमने बॉडी टैग लगाया है जो कि हमारे पेज में शो होने वाली इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है। अब हम इस प्रोग्राम को सेव करते हैं और इसको रन करते हैं। विजुअल स्टूडियो कोड में हमने लाइव सर्वर को ऐड किया है, तो हम राइट क्लिक करेंगे और ओपन विथ लाइव सर्वर को सिलेक्ट करेंगे, जिससे हमारा प्रोग्राम रन होगा। और प्रोग्राम के रन होने पर आप देख सकते हैं हमारे प्रोग्राम का आउटपुट शो किया जा रहा है। हमने सिर्फ क्या मैसेज दिया था? फर्स्ट वेब पेज। यह आउटपुट हमें शो किया जा रहा है जो कि हमने बॉडी टैग में लिखा था। और जो हमने टाइटल टैग में टाइटल दिया था वह हमें टाइटल बार में शो किया जा रहा है, टाइटल बार में। तो इस प्रकार से वेब पेज को बनाया जाता है, HTML प्रोग्राम को बनाया जाता है और रन किया जाता है। प्रोग्राम को बनाने के लिए टेक्स्ट एडिटर का यूज करते हैं, जबकि प्रोग्राम का आउटपुट शो करने के लिए वेब ब्राउजर का यूज किया जाता है। HTML में कई प्रकार के टैग होते हैं, बहुत सारे टैग हैं। कुछ टैग होते हैं एम्प्टी टैग, कुछ होते हैं कंटेनर टैग। एम्प्टी टैग कौन से होते हैं? जो टैग ओपन होते हैं लेकिन क्लोज नहीं होते, उन्हें कहा जाता है एम्प्टी टैग। और कंटेनर टैग कौन से होते हैं? जो टैग ओपन भी होते हैं और क्लोज भी होते हैं, उन्हें कहा जाता है कंटेनर टैग। अब हम HTML का एक टैग और समझने वाले हैं, हेडिंग टैग। हेडिंग टैग छह प्रकार के होते हैं, छह प्रकार के, एच वन से लेकर एच सिक्स तक। HTML में हेडिंग टैग छह प्रकार के होते हैं, एच वन से लेकर एच सिक्स तक। फॉर एग्जाम्पल हमने पहला हेडिंग टैग लगाया एच वन और इसके अंदर हमारा जो टेक्स्ट है इसको पेस्ट कर दिया। मतलब अब क्या होगा, हमारे वेब पेज में जो फर्स्ट वेब पेज इंफॉर्मेशन थी वह एक हेडिंग बन जाएगी। हेडिंग बन जाएगी मतलब अब यह हमें एक बड़ी साइज पर और बोल्ड करके शो की जाएगी। यह होती है हेडिंग। हेडिंग को शो करने के लिए हमने कौन सा टैग लगा दिया? एच वन टैग। टोटल छह प्रकार की हेडिंग होती हैं, जिसमें सबसे बड़ी हेडिंग होती है एच वन। इसी प्रकार से एच टू, एच थ्री, छह प्रकार की हेडिंग होती हैं। आप इन सभी को अपने प्रोग्राम में यूज कर सकते हैं। यहां पर ध्यान रखेंगे एच वन सबसे बड़ी हेडिंग होती है और एच सिक्स सबसे छोटी हेडिंग होती है। जैसे कि हमने कर दिया H two, H three, H four, H five और एच सिक्स। हमने सभी हेडिंग टैग को यहां पर एक साथ यूज किया है। अब इससे क्या होगा, जब हमारा वेब पेज रन होगा तो हमें सभी हेडिंग का आउटपुट एक साथ शो किया जाएगा। हम प्रोग्राम को रन करते हैं।
अब आप देख सकते हैं हमारे सामने सभी प्रकार की हेडिंग शो हो रही हैं, जिसमें सबसे बड़ी होती है H1 और सबसे छोटी होती है H6। तो इस प्रकार से वेब पेज में आप हेडिंग टैग का यूज कर सकते हैं। HTML के अंदर मल्टीपल टैग होते हैं, बहुत सारे टैग होते हैं, लेकिन हम कुछ बेसिक टैग को यहां पर प्रैक्टिकली सीख रहे हैं। इसी प्रकार से मान लो आपको किसी टेक्स्ट का कलर चेंज करना है, किसी टेक्स्ट की साइज चेंज करनी है, तो उसके लिए फॉन्ट टैग का यूज किया जाता है। जैसे हमने यहां पर एक सिंपल मैसेज लिखा है, सैंपल टेक्स्ट। अब यदि हमें सैंपल टेक्स्ट का कलर चेंज करना है तो इसके लिए हमें लगाना होता है फॉन्ट टैग, और फॉन्ट के साथ हम एक एट्रीब्यूट लगाएंगे कलर। जो भी कलर आपको यूज करना है आप उस कलर का नाम लिखें और फॉन्ट टैग को टेक्स्ट के बाद क्लोज कर दें। फॉन्ट टैग ओपन हुआ, बीच में आएगा टेक्स्ट, उसके बाद हमने फॉन्ट टैग को क्लोज कर दिया। अब इससे क्या होगा, जो फॉन्ट टैग है वह कलर रेड कर देगा, किसका, सैंपल टेक्स्ट का। हम प्रोग्राम का आउटपुट देखते हैं। अब आप देख सकते हैं यहां पर सैंपल टेक्स्ट को रेड कलर में शो किया जा रहा है, रेड कलर में। तो इस प्रकार से हम टेक्स्ट का कलर भी चेंज कर सकते हैं। यहां पर यदि हमें अपने वेब पेज में कोई पिक्चर ऐड करनी है, कोई इमेज इंसर्ट करनी है, तो उसके लिए हमें IMG tag को लगाना होता है। IMG, IMG का मतलब क्या होता है, इमेज। और इमेज टैग का एक एट्रीब्यूट लगाना होता है SRC। SRC का मतलब क्या होता है, सोर्स। हम जो इमेज ऐड करना चाहते हैं उस इमेज का हमें नाम देना होता है। तो फॉर एग्जाम्पल हमारी इमेज है pic.png, हमें यह इमेज शो करनी है, तो हम यहां पर लिखेंगे pic.png। हमने इमेज का पाथ दे दिया, एड्रेस दे दिया। इसके बाद हम ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। जो इमेज टैग है यह एक एम्प्टी टैग है, अनपेयर्ड टैग है, मतलब इसको क्लोज करने की आवश्यकता नहीं होती है। हम प्रोग्राम को सेव करेंगे। अब हमारे प्रोग्राम में एक इमेज ऐड हो जाएगी। आप देख सकते हैं हमने जिस इमेज का पाथ दिया है, जिस इमेज का नाम दिया है, वह इमेज हमारे वेब पेज में ऐड हो गई है। तो इमेज को ऐड करने के लिए IMG tag का यूज किया जाता है। हमने यहां पर हेडिंग को ऐड करना सीखा, फॉन्ट कलर चेंज करना सीखा, इमेज को ऐड करना सीखा। इसी प्रकार से यदि आपको वेब पेज में कोई लिस्ट तैयार करनी है, लिस्ट, तो वेब पेज में तीन प्रकार की लिस्ट बनाई जा सकती हैं, ऑर्डर्ड लिस्ट, अनऑर्डर्ड लिस्ट और डेफिनेशन लिस्ट। यहां पर हम एक लिस्ट भी बनाने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल हमें ऑर्डर्ड लिस्ट बनानी है तो हम लगाएंगे OL tag. OL मतलब ऑर्डर्ड लिस्ट। अब लिस्ट के अंदर हमें जितने भी लिस्ट आइटम देने हैं उतनी बार हम लगाएंगे LI tag. OL का मतलब क्या है, ऑर्डर्ड लिस्ट। ऑर्डर्ड लिस्ट कौन सी होती है, जिसमें लिस्ट आइटम के साथ नंबर यूज किए जाते हैं, नंबर। और अनऑर्डर्ड लिस्ट कौन सी होती है, जिसमें लिस्ट आइटम के साथ बुलेट शो किए जाते हैं, बुलेट। फॉर एग्जाम्पल हमने यहां पर पहला लिस्ट आइटम दे दिया वर्ड, एमएस वर्ड।
दूसरा एल आई टैग हमने लगाया, यहाँ पर हमने दे दिया एक्सेल, और एक और एल आई टैग हमने लगाया जिसमें हमने दे दिया पावर पॉइंट। तो इस प्रकार से हमारी एक लिस्ट बनकर तैयार होगी, ऑर्डर्ड लिस्ट मतलब OL, जिसमें तीन लिस्ट आइटम होंगे, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट। देखते हैं हमारे प्रोग्राम का आउटपुट। अब आप देख सकते हैं पहले हमारा IMG टैग रन हुआ तो इमेज आ गई, उसके नीचे हमारी क्या बनकर तैयार हो गई, एक लिस्ट बनकर तैयार हो गई। यह एक ऑर्डर्ड लिस्ट है जिसमें नंबरिंग शो की जाती है, नंबरिंग, और अनऑर्डर्ड लिस्ट होगी तो उसमें बुलेट शो किए जाते हैं। हमने अपनी लिस्ट में तीन ऑप्शन ऐड करे थे एल आई टैग के माध्यम से। तो इस प्रकार से वेब पेज को बनाया जाता है, वेब पेज में टैग ऐड किए जाते हैं और वेब पेज को रन किया जाता है। यहां पर हमने बहुत कम समय में HTML का थोड़ा सा प्रैक्टिकल समझा है। HTML अपने आप में एक बड़ा सब्जेक्ट है, एक बड़ा टॉपिक है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे टैग होते हैं। यहां पर हमने थोड़ा सा HTML को प्रैक्टिकली समझा है। अब हम HTML के कुछ इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को MCQ क्वेश्चन के रूप में समझने वाले हैं। तो चलते हैं अपनी प्रेजेंटेशन पर और देखते हैं आज के हमारे पहले क्वेश्चन को। तो पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, HTML का फुल फॉर्म क्या होता है? HTML का फुल फॉर्म क्या होता है? हमने आज की वीडियो में ही जाना, HTML का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। HTML का फुल फॉर्म क्या होता है? Hyper text markup language. HTML का फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HTML को किसके द्वारा बनाया गया है? HTML को किसके द्वारा बनाया गया है? HTML को बनाया गया है टिम बर्नर्स ली के द्वारा। HTML को टिम बर्नर्स ली के द्वारा बनाया गया है। टिम बर्नर्स ली के द्वारा HTML को बनाया गया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा टिम बर्नर्स ली। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HTML के द्वारा किस प्रकार के वेब पेज बनाए जाते हैं? HTML के द्वारा किस प्रकार के वेब पेज बनाए जाते हैं? HTML के द्वारा बनाए जाते हैं स्टैटिक वेब पेज। स्टैटिक मतलब जो फिक्स होते हैं, स्थायी होते हैं, रन टाइम पर ऑटोमेटिक चेंज नहीं होते हैं। एक होते हैं डायनामिक वेब पेज जो कि जावास्क्रिप्ट से, PHP से बनाए जाते हैं, जो कि रन टाइम पर ऑटोमेटिक चेंज हो जाते हैं। लेकिन HTML के द्वारा जो वेब पेज बनते हैं वह होते हैं static web page. Static web page HTML के द्वारा स्टैटिक वेब पेज बनाए जाते हैं। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HTML प्रोग्राम का एक्सटेंशन क्या होता है? HTML प्रोग्राम का एक्सटेंशन क्या होता है? HTML प्रोग्राम के दो एक्सटेंशन हो सकते हैं, या तो डॉट HTML या dot HTM। Dot HTML या डॉट HTM HTML program के एक्सटेंशन होते हैं। डॉट HTM या डॉट HTML HTML program के एक्सटेंशन हो सकते हैं। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, html का रूट एलिमेंट क्या होता है? html का रूट एलिमेंट क्या होता है? मतलब जब हम html का कोई प्रोग्राम बनाते हैं तो उसका रूट टैग क्या होता है? टैग को एलिमेंट भी कहा जाता है, टैग को एलिमेंट भी कहा जाता है। और जब हम html का कोई प्रोग्राम बनाते हैं तो उसका रूट टैग मतलब कि फर्स्ट टैग होता है html tag. अदर सभी टैग इसी टैग के अंदर यूज किए जाते हैं, इसीलिए इसे कहा जाता है रूट टैग। html का रूट एलिमेंट होता है html tag. देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, html tag को किस ब्रैकेट में लिखा जाता है? html tag को किस ब्रैकेट में लिखा जाता है? तो html के सभी टैग को एंगल ब्रैकेट में लिखा जाता है, एंगल ब्रैकेट में। इसे एंगल ब्रैकेट कहते हैं, जो कि लेस देन और ग्रेटर देन सिंबल से मिलकर बना होता है। तो html के सभी टैग को एंगल ब्रैकेट में लिखा जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, html tag को क्लोज करने के लिए किस सिंबल का उपयोग किया जाता है? html tag को क्लोज करने के लिए किस सिंबल का उपयोग किया जाता है? html tag को क्लोज करने के लिए फॉरवर्ड स्लैश का यूज किया जाता है। यह फॉरवर्ड स्लैश है, एक होता है कीबोर्ड में बैक स्लैश, यह है फॉरवर्ड स्लैश। html tag को फॉरवर्ड स्लैश से क्लोज किया जाता है, फॉरवर्ड स्लैश, बैक स्लैश से क्लोज नहीं करते हैं, फॉरवर्ड स्लैश का यूज होता है। तो html tag को क्लोज करने के लिए फॉरवर्ड स्लैश का यूज किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, html में कितने प्रकार की लिस्ट क्रिएट की जा सकती हैं? html में कितने प्रकार की लिस्ट क्रिएट की जा सकती हैं? html में तीन प्रकार की लिस्ट क्रिएट की जा सकती हैं। एक होती है ऑर्डर्ड लिस्ट, OL tag से बनती है। दूसरी होती है अनऑर्डर्ड लिस्ट, UL tag से बनती है। तीसरी होती है डेफिनेशन लिस्ट, जो कि DL tag से बनती है। html में मेन तीन प्रकार की लिस्ट होती हैं, ऑर्डर्ड लिस्ट OL tag से बनती है, अनऑर्डर्ड लिस्ट UL tag से बनती है और डेफिनेशन लिस्ट DL tag से बनती है। और इन लिस्ट को जोड़कर नेस्टेड लिस्ट भी बनाई जा सकती है, नेस्टेड लिस्ट, लेकिन नेस्टेड लिस्ट इन्हीं लिस्ट के द्वारा क्रिएट की जाती है। तो html में तीन प्रकार की लिस्ट होती है, ऑर्डर्ड लिस्ट, अनऑर्डर्ड लिस्ट और डेफिनेशन लिस्ट। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब पेज में इमेज इंसर्ट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? वेब पेज में इमेज इंसर्ट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? यदि हमें अपने वेब पेज में इमेज इंसर्ट करनी है तो हमें IMG टैग लगाना होता है, IMG।
IMG का मतलब क्या होता है? इमेज। और इमेज टैग के साथ हमें एसआरसी एट्रीब्यूट देना होता है। एसआरसी, एसआरसी में इमेज का पाथ दिया जाता है, इमेज का एड्रेस दिया जाता है। तो आईएमजी टैग के द्वारा वेब पेज में इमेज इंसर्ट की जाती है, जिसका फुल फॉर्म होता है इमेज। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब पेज में हाइपरलिंक क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? वेब पेज में हाइपरलिंक क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? हाइपरलिंक क्या होती है? यदि हमारा यह एक फर्स्ट वेब पेज है और यह हमारा एक सेकंड वेब पेज है, हमें दोनों वेब पेज को आपस में लिंक करना है तो हाइपरलिंक क्रिएट करेंगे। हाइपरलिंक आपने देखा होगा वेबसाइट में हाइपरलिंक बनी होती हैं। जब आप हाइपरलिंक पर क्लिक करते हैं तो आप नेक्स्ट पेज पर ट्रांसफर हो जाते हैं, वह कहलाती है हाइपरलिंक। हाइपरलिंक बनाने के लिए HTML में ए टैग का यूज किया जाता है। ए, ए का मीनिंग होता है एंकर। एंकर टैग के द्वारा HTML में हाइपरलिंक क्रिएट की जाती है और हमें इस टैग के साथ H R E F, H R E F एक एट्रीब्यूट भी लगाना होता है। एच आर ई एफ का फुल फॉर्म होता है hyper text reference, hyper text reference. तो हाइपरलिंक क्रिएट करने के लिए ए टैग का या एंकर टैग का यूज किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब पेज में हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? वेब पेज में हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? यदि हमें अपने वेब पेज में एक लाइन ड्रॉ करनी है, फॉर एग्जाम्पल यह हमारा वेब पेज है, इसमें हमें एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करनी है, हॉरिजॉन्टल, तो उसके लिए एच आर टैग का यूज करते हैं। एच आर, एच आर का फुल फॉर्म क्या होता है? Horizontal rule, horizontal rule. H R tag के द्वारा हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा एच आर टैग। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब पेज को ओपन करने के लिए किस प्रकार के सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? वेब पेज को ओपन करने के लिए किस प्रकार के सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? यदि हमने कोई वेब पेज बनाया है, हमें उसको ओपन करना है, तो किस प्रकार के सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होगी? वह होता है वेब ब्राउजर। वेब पेज को या वेबसाइट को ओपन करने के लिए वेब ब्राउजर का यूज किया जाता है, जैसे कि Google Chrome, Mozilla Firefox, Internet Explorer, Opera Mini, यह सभी वेब ब्राउजर होते हैं जो कि वेब पेज या वेबसाइट को ओपन करने के लिए यूज किए जाते हैं। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑर्डर्ड लिस्ट क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? ऑर्डर्ड लिस्ट, ऑर्डर्ड लिस्ट मतलब O L tag, O L tag से बनती है ऑर्डर्ड लिस्ट। ऑर्डर्ड लिस्ट कौन सी होती है? जो कि नंबरिंग को शो करती है, लिस्ट आइटम के साथ नंबरिंग को शो करती है। ओ एल का मतलब क्या होता है? ऑर्डर्ड लिस्ट, एक ऐसी लिस्ट जिसमें प्रत्येक लिस्ट आइटम के साथ एक नंबर को शो किया जाता है, उसे कहते हैं ऑर्डर्ड लिस्ट या नंबर्ड लिस्ट, जिसको बनाने के लिए ओ एल टैग का यूज किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनऑर्डर्ड लिस्ट क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? अनऑर्डर्ड लिस्ट, यदि हमें ऑर्डर्ड लिस्ट बनानी है तो ओ एल टैग था, अनऑर्डर्ड लिस्ट बनानी है तो यू एल टैग है, यू एल। अनऑर्डर्ड लिस्ट कौन सी होती है? जिसमें लिस्ट आइटम के साथ नंबर के स्थान पर बुलेट शो किए जाते हैं, बुलेट सिंबल शो किए जाते हैं, वह होती है अनऑर्डर्ड लिस्ट। इसे बनाने के लिए यू एल टैग का यूज किया जाता है। ओ एल मतलब ऑर्डर्ड लिस्ट, यू एल मतलब अनऑर्डर्ड लिस्ट। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेफिनेशन लिस्ट क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? डेफिनेशन लिस्ट क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? डेफिनेशन लिस्ट को बनाने के लिए डीएल टैग का यूज किया जाता है। डीएल, डीएल मतलब डेफिनेशन लिस्ट, ओएल मतलब ऑर्डर्ड लिस्ट, यूएल मतलब अनऑर्डर्ड लिस्ट और डीएल मतलब डेफिनेशन लिस्ट। तो यदि हमें कोई डेफिनेशन लिस्ट बनानी है तो हम डीएल टैग का यूज कर सकते हैं। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेक्स्ट को सब स्क्रिप्ट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? हमें अपने वेब पेज में यदि किसी टेक्स्ट को सब स्क्रिप्ट करना है, सब स्क्रिप्ट क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल हमने लिखा सी ओ टू, तो टू को नॉर्मल टेक्स्ट से थोड़ा नीचे लिखा जाता है, यह कहलाता है सब स्क्रिप्ट। तो यदि हमें किसी टेक्स्ट को सब स्क्रिप्ट करना है तो HTML में सब टैग यूज किया जाता है। सब एस यू बी, सब स्क्रिप्ट के लिए शॉर्ट में लिखा जाता है एस यू बी। टेक्स्ट को सब स्क्रिप्ट करने के लिए HTML में सब टैग का एस यू बी टैग का यूज किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेक्स्ट को सुपर स्क्रिप्ट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? टेक्स्ट को सुपर स्क्रिप्ट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? यदि हमें अपने वेब पेज में किसी टेक्स्ट को सुपर स्क्रिप्ट करना है, सुपर स्क्रिप्ट करना है मतलब जैसे हमने लिखा टेंथ, तो टी एस थोड़ा सा ऊपर होता है, हमने लिखा सेकंड, तो जो एन डी होता है वह थोड़ा सा ऊपर लिखा जाता है, इसे कहते हैं सुपर स्क्रिप्ट। और सुपर स्क्रिप्ट करने के लिए एस यू पी टैग का यूज किया जाता है। S U P, S U P का फुल फॉर्म क्या होता है? सुपर स्क्रिप्ट। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा एस यू पी टैग। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेक्स्ट कलर को चेंज करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? टेक्स्ट कलर को चेंज करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? यदि हमें HTML से टेक्स्ट कलर चेंज करना है तो हम फॉन्ट टैग का यूज करेंगे। फॉन्ट, फॉन्ट टैग के साथ तीन एट्रीब्यूट भी यूज किए जाते हैं। एक एट्रीब्यूट होता है साइज, साइज से हम टेक्स्ट की साइज चेंज कर सकते हैं। दूसरा होता है कलर, जिससे हम टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हैं। तीसरा होता है फेस, फेस से हम फॉन्ट की स्टाइल चेंज कर सकते हैं। तो हमसे पूछा गया था टेक्स्ट कलर को चेंज करना, जिसके लिए फॉन्ट टैग यूज होता है और इसके साथ कलर एट्रीब्यूट का यूज किया जाता है। तो क्वेश्चन का आंसर होगा फॉन्ट टैग। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब पेज के बैकग्राउंड में कलर सेट करने के लिए बॉडी टैग के साथ कौन सा एट्रीब्यूट यूज किया जाता है? वेब पेज के बैकग्राउंड में कलर सेट करने के लिए बॉडी टैग के साथ कौन सा एट्रीब्यूट यूज किया जाता है? हमने जो वेब पेज बनाया है, यदि हमें उसके बैकग्राउंड में कोई एक कलर सेट करना है पूरे बैकग्राउंड में, तो हमें बॉडी टैग के साथ बीजी कलर एट्रीब्यूट का यूज करना होता है। बीजी कलर, बीजी कलर का मतलब क्या है? Background colour. जो बॉडी टैग होता है, यदि हम उसके साथ बीजी कलर लगा देंगे और एक कलर का नाम दे देंगे तो हमारे वेब पेज के बैकग्राउंड में एक कलर सेट हो जाता है। तो वेब पेज के बैकग्राउंड में कलर सेट करने के लिए बॉडी टैग के साथ बीजी कलर एट्रीब्यूट का यूज किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब पेज के बैकग्राउंड में इमेज सेट करने के लिए बॉडी टैग के साथ कौन सा एट्रीब्यूट यूज किया जाता है? अभी हमने एक क्वेश्चन देखा, बैकग्राउंड में कलर सेट करना, जिसके लिए बॉडी टैग के साथ बीजी कलर एट्रीब्यूट यूज किया जाता है। अब हमसे पूछा गया है, यदि हमें अपने वेब पेज के बैकग्राउंड में कोई पिक्चर सेट करनी है, इमेज, मतलब जो हमारे वेब पेज का बैकग्राउंड है उस पूरे बैकग्राउंड में कोई इमेज सेट करनी है, तो हमें बॉडी टैग के साथ कौन सा एट्रीब्यूट लगाना होगा? बॉडी टैग के साथ बैकग्राउंड एट्रीब्यूट को लगाना होता है। बैकग्राउंड, बैकग्राउंड एट्रीब्यूट से वेब पेज के बैकग्राउंड में इमेज सेट हो जाती है और बीजी कलर से बैकग्राउंड कलर सेट हो जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस आर सी का फुल फॉर्म क्या होता है? एस आर सी का फुल फॉर्म क्या होता है? हमने आज की वीडियो में ही जब इमेज को इंसर्ट करना सीखा था तब हमने वहां पर एस आर सी एट्रीब्यूट लगाया था। एस आर सी का मतलब क्या होता है? सोर्स। सोर्स मतलब जहां पर किसी इमेज का या किसी फाइल का या किसी पेज का सोर्स दिया जाता है, यूआरएल दिया जाता है, एड्रेस दिया जाता है। एसआरसी का फुल फॉर्म क्या होता है? सोर्स। सोर्स मतलब पाथ या एड्रेस। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब पेज में टेबल क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? वेब पेज में टेबल क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? यदि हमें वेब पेज में इस प्रकार का कोई टेबल बनाना है, टेबल, तो हम कौन सा टैग यूज करेंगे? टेबल टैग मल्टीपल टैग से मिलकर बनता है। जो टेबल है वह मल्टीपल टैग को मिलाकर बनता है। सबसे पहले हमें टेबल को बनाने के लिए टेबल टैग लगाना होता है, टेबल टैग। फिर टेबल के अंदर रो बनाने के लिए टी आर टैग लगाना होता है और रो के अंदर कॉलम बनाने के लिए टी डी टैग लगाना होता है। यदि हमें अपने वेब पेज में कोई टेबल बनाना है तो सबसे पहले टेबल टैग लगेगा, टेबल टैग के अंदर टी आर टैग लगेगा। टी आर मतलब टेबल की रो बनाने के लिए। फिर टी आर टैग के अंदर टी डी टैग को लगाया जाता, टी डी, टी डी मतलब टेबल डेटा, जो कि टेबल में कॉलम को क्रिएट करता है। तो टेबल बनाने के लिए टेबल टैग है, लेकिन इसके अंदर टी आर टैग और टी डी टैग को भी यूज करना होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा टेबल टैग। वेब पेज में टेबल बनाने के लिए टेबल टैग का यूज किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेबल में रो क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? यदि हमें टेबल के अंदर रो बनानी है, टेबल बनाने के लिए तो टेबल टैग है, लेकिन टेबल के अंदर रो बनानी है तो कौन सा टैग यूज होगा? टी आर टैग। टी आर का मतलब क्या है? टेबल रो। टेबल के अंदर रो बनाने के लिए टी आर टैग का यूज किया जाता है। टेबल में रो बनाने के लिए टी आर टैग का यूज किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेबल में कॉलम क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? टेबल में कॉलम क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? अभी हमने देखा था टेबल में रो ऐड करना, रो ऐड करने के लिए कौन सा टैग था? रो ऐड करने के लिए था टी आर टैग। अब हमसे पूछा गया है टेबल में कॉलम ऐड करने के लिए या कॉलम बनाने के लिए कौन सा टैग यूज किया जाता है? वह होता है टीडी टैग। टीडी का मतलब क्या है? Table data. Table data, table का डेटा कॉलम में भरा जाता है और कॉलम बनाने के लिए टीडी टैग का यूज किया जाता है। तो टेबल में कॉलम बनाने के लिए टीडी टैग का यूज किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HTML फॉर्म में टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? HTML फॉर्म में टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? HTML का जो फॉर्म होता है, फॉर्म में यदि हमें टेक्स्ट बॉक्स बनाना है तो इनपुट टैग का यूज किया जाता है। इनपुट, इनपुट टैग को किस प्रकार यूज करते हैं? इनपुट Type equal to text, type equal to double quote में हम क्या लिख देंगे? टेक्स्ट, या हम यहां पर टेक्स्ट बॉक्स भी लिख सकते हैं। तो यदि हमें HTML में फॉर्म के अंदर टेक्स्ट बॉक्स बनाना है तो हम कौन सा टैग लगाएंगे? इनपुट टैग, और यहां पर टाइप क्या दे देंगे हम? टेक्स्ट या टेक्स्ट बॉक्स। इस टैग के द्वारा radio button, check box, password box, कई प्रकार के कंट्रोल बनाए जा सकते हैं। फॉर्म के अंदर मैक्सिमम कंट्रोल इनपुट टैग के द्वारा बनाए जाते हैं। तो हमसे पूछा गया था यदि हमें टेक्स्ट बॉक्स बनाना है तो कौन सा टैग यूज होगा। टेक्स्ट बॉक्स बनाने के लिए इनपुट टैग लगेगा। इसके साथ हमें टाइप एट्रीब्यूट में टेक्स्ट या टेक्स्ट बॉक्स वैल्यू देनी होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा इनपुट टैग। फॉर्म के अंदर टेक्स्ट बॉक्स बनाने के लिए इनपुट टैग का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, टाइटल टैग में दिया गया टाइटल वेब ब्राउजर में कहां शो होता है? टाइटल टैग में दिया गया टाइटल वेब ब्राउजर में कहां शो होता है? आज की वीडियो में ही हमने इस क्वेश्चन का आंसर समझा था। हम टाइटल टैग के अंदर जो भी टाइटल देते हैं वह वेब ब्राउजर के टाइटल बार में शो होता है। टाइटल बार में वेब ब्राउजर का जो टाइटल बार होता है वहां पर हमारे वेब पेज का टाइटल शो किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा टाइटल बार। टाइटल टैग में दिया गया टाइटल वेब ब्राउजर में शो होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एच आर ई एफ का फुल फॉर्म क्या होता है? एच आर ई एफ का फुल फॉर्म क्या होता है? जब हम हाइपरलिंक बनाते हैं तो हमें ए टैग का यूज करना होता है। इसका एक एट्रीब्यूट होता है एच आर ई एफ, मतलब hyper text reference. Hyper text reference हमें किस वेब पेज से लिंकिंग करनी है उस वेब पेज का सोर्स, उस वेब पेज का पता H R E F attribute में टाइप किया जाता है। एच आर ई एफ का फुल फॉर्म क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट रेफरेंस। तो एच आर ई एफ का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट रेफरेंस। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिस्ट में आइटम्स को ऐड करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? यदि आपने HTML में कोई ऑर्डर्ड लिस्ट बनाई है या अनऑर्डर्ड लिस्ट बनाई है और आपको उस लिस्ट में आइटम्स को ऐड करना है तो कौन सा टैग यूज किया जाता है? OL टैग और UL टैग के अंदर यदि हमें लिस्ट आइटम को ऐड करना है तो LI टैग का यूज किया जाता है। LI, LI का मतलब क्या होता है? लिस्ट आइटम। यह टैग OL टैग और UL टैग के साथ यूज किया जाता है। OL से बनती है ऑर्डर्ड लिस्ट, UL से बनती है अनऑर्डर्ड लिस्ट। उनके अंदर लिस्ट आइटम को ऐड करता है LI टैग. तो लिस्ट में आइटम ऐड करने के लिए LI टैग का यूज किया जाता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब पेज में फ्रेम क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? वेब पेज में फ्रेम क्रिएट करने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? फ्रेम क्या होते हैं? जैसे कि हमारा यह वेब पेज है, इस वेब पेज को यदि हमें मल्टीपल पार्ट में डिवाइड करना है, रो वाइज या कॉलम वाइज या रो और कॉलम एक साथ, तो उसके लिए हम फ्रेम क्रिएट करते हैं। फ्रेम से क्या होता है, हम एक साथ मल्टीपल वेब पेजेस को रन कर सकते हैं। यहां पर जो फ्रेम बनते हैं इनके अंदर हम अलग-अलग वेब पेज को शो कर सकते हैं। तो यदि हमें वेब पेज को मल्टीपल पार्ट में डिवाइड करना है तो उसके लिए फ्रेम बनाने होते हैं और फ्रेम को बनाने के लिए फ्रेम सेट टैग का यूज किया जाता है। Frame set, frame set tag के द्वारा एक वेब पेज में मल्टीपल फ्रेम क्रिएट किए जा सकते हैं, फ्रेम सेट टैग। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HTML में कितने प्रकार के हेडिंग टैग यूज किए जाते हैं? HTML में कितने प्रकार के हेडिंग टैग यूज किए जाते हैं? इस क्वेश्चन का आंसर हमने आज की वीडियो में ही समझा था। जब हमने वेब पेज को प्रैक्टिकली बनाना सीखा था तो उसमें हमने हेडिंग टैग का यूज किया था। हेडिंग टैग होते हैं छह प्रकार के, जो कि एच वन से लेकर एच सिक्स तक होते हैं। एच वन से लेकर एच सिक्स तक हेडिंग टैग होते हैं, छह होते हैं, जिसमें एच वन सबसे बड़ी हेडिंग होती है और एच सिक्स सबसे छोटी हेडिंग होती है। एच वन सबसे बड़ी हेडिंग होती है और एच सिक्स सबसे हेडिंग होती है। तो HTML में टोटल छह प्रकार के हेडिंग टैग यूज किए जाते हैं। एच वन सबसे बड़ी हेडिंग होती है और एच सिक्स सबसे छोटी हेडिंग होती है। हेडिंग टैग एच वन से लेकर एच सिक्स तक होते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर है सिक्स। तो आज की वीडियो में हमने HTML से संबंधित कुछ इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझा, साथ ही साथ हमने बहुत कम समय में HTML को थोड़ा सा प्रैक्टिकली भी समझा है। आप इन सभी क्वेश्चन को पढ़ें, समझें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।